Hello students, this video is part first of the chapter Garbage in Garbage Out. So let's start. We throw out so much rubbish or garbage every day from our homes, schools, shops and offices. तो हम अपने घरों से, आप देखते भी होंगे कि डेली हमारे घरों से कितना सारा Garbage और रबिश मैटर निकलता है, स्कूल से, होम्स, शॉप्स, ऑफिसेस। तो the grains, pulses, biscuits, milk और oil purchased in shops are packed in plastic bags और टिन्स। ये हमें पता है कि हम जो भी ग्रेन्स खरीदते हैं पैकेट में आता है, ये पल्सेस, बिस्किट्स, मिल्क, ऑयल, ये सब चीज़ें किस में आती है? पैकेट्स में आती है। तो ये जितना भी रैपिंग मटेरियल होता है ये सब क्या है? गो आउट एज Garbage. इनका कलेक्शन ही तो Garbage कहलाता है। We sometime buy things that are rarely used and often throw into the garbage. और कई बार क्या होता है, हम ऐसी चीज़ें भी परचेज़ कर लेते हैं जिनकी हमें ज़रूरत भी नहीं होती और फिर वो वेस्ट चली जाती है Garbage में। तो हम जनरेट करते हैं बहुत सारा Garbage अपनी डे टू डे एक्टिविटीज़ में। और हम क्या करते हैं, ग्राउंडनट शेल्स को थ्रो कर देते हैं पब्लिक प्लेसेस में, बसेस में, ट्रेन्स में। आपने देखा भी होगा बसेस और ट्रेन्स में सीट के नीचे बहुत सारे ग्राउंडनट शेल्स रहते हैं आफ्टर ईटिंग the nuts. तो ये सब हम खाने के बाद में थ्रो कर देते हैं। तो क्या ये हमारी जो हैबिट है ये सही है? क्या हमें ऐसा करना चाहिए? बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। क्यों नहीं करना चाहिए? क्योंकि ये जितना भी वेस्ट हम ऐसे थ्रो कर रहे हैं पब्लिक प्लेस पे, ये सब क्या है? Garbage है। और ये सब आगे जाके क्या कॉज करेगा? बहुत सारी प्रॉब्लम्स कॉज करेगा, ठीक है। बाकी लोगों को इसे साफ़ करना पड़ता है, विच इज़ not good. तो हमें ये सब हो सके तो हमें ये Garbage क्रिएट ही नहीं करना चाहिए, because ये सब जो होता है ये नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट है। ये जो रैपर्स होते हैं, हम चिप्स के, कुरकुरे, ये सब चीज़ें खा के रैपर्स को ऐसे ही थ्रो कर देते हैं स्ट्रीट्स में, रोड्स में, बसेस की सीट्स के नीचे, ट्रेन के सीट के नीचे, राइट। तो ये सब चीज़ें क्या होती है, Garbage बनाती है और ये नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट है जो बहुत ज़्यादा हार्मफुल है। So a child might go on sharpening pencil just for fun. ये सब चीज़ें भी हम करते हैं। क्या करते हैं कि फ़न के लिए पेंसिल को शार्प करते रहते हैं, वो पेंसिल भी ख़त्म हो जाती है और जितना भी उसमें से रैपर रिलीज़ हुआ है वो सब, वो सब भी वेस्ट होता है। तो हम क्या कर रहे हैं, हम डबल डबल लॉस कर रहे हैं।
If we make mistakes or spill ink on our notebook, we tear off the sheet and throw it away. कई बार हमारी गलती की वजह से इंक गिर जाती है पेपर में, हम क्या करते हैं फिर उसे टीयर ऑफ कर देते हैं शीट को और थ्रो कर देते हैं। तो ये भी क्या है, ये पेपर का वेस्ट है। तो धीरे धीरे ये सब चीज़ें एक तरह से हमारा बहुत ज़्यादा लॉस कर रही है, हमारे एनवायरनमेंट को पल्यूट कर रही है। And we also throw away many domestic waste such as broken toys, old clothes, shoes, slippers, ये सब चीज़ें हम ऐसे ही थ्रो कर देते हैं। तो क्या कभी आपने सोचा है कि ये जितना भी Garbage हमारे घरों से जा रहा है is not remove from our homes and surroundings, क्या हो अगर ये जितना भी वेस्ट है, जितना भी Garbage है, ये रिमूव ना हो तो क्या होगा, हमारे घर में ही Garbage का हीप लग जाएगा और हमारे सराउंडिंग्स में भी, राइट। और क्या होगा फिर ये आगे जाके हमें हार्म भी करेगा, क्योंकि इनमें क्या होता है, मॉस्किटोज़ और हाउस फ्लाइज ये सब ग्रो करेगी और डिजीज़ेस कॉज करेगी। सो व्हेन सफाई कर्मचारी take the garbage from the bins, there does the garbage, where does the garbage go and what happens to it? आपने कभी सोचा है कि जो सफाई कर्मचारी डस्टबिन से Garbage को लेके जाते हैं वो कहाँ लेके जाते हैं, क्या होता है उस Garbage का, कभी इस बारे में आपने सोचा है? तो ये सब चीज़ें हम डिस्कस करेंगे इस चैप्टर में। Is it possible for all of this garbage to be changed into something that will not harm us? क्या ये पॉसिबल है कि जितना भी Garbage है ये सब चेंज हो जाए किसी ऐसी चीज़ में जो हमें हार्म ना करे? तो हम भी इसमें कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, राइट। इस चैप्टर के आगे क्वेश्चंस हैं, उनके आंसर्स देखिए। तो क्या होता है कि जो चीज़ें यूज़फुल होती है उनका तो रिसाइकल हो जाता है, रिसाइकल होने के बाद वो हमें वापस से मिल जाती है। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी होती है जिनका रिसाइकल नहीं हो पाता है और वो क्या करती है, पोल्यूशन कॉज करती है, सॉइल पोल्यूशन, वाटर पोल्यूशन, ये सब चीज़ें कॉज करती है। तो अब हम पढ़ेंगे डीलिंग विद Garbage. सफाई कर्मचारी कलेक्ट करते हैं Garbage को ट्रक में and take it to a low lying open area. कहाँ लेके जाते हैं, लैंडफिल में। फिगर 16.1 में लैंडफिल की पिक्चर दिखाई है। They, uh, there the part of the garbage that can be reused is separated out from the one that cannot be used as such. तो यहाँ पे क्या होता है, Garbage को सेपरेट किया जाता है, जिसे हम दोबारा से रीयूज़ कर सकते हैं वो अलग किया जाता है, जो नहीं कर सकते वो अलग होता है। तो जो Garbage होता है उसमें दो तरह की चीज़ें होती है, useful and non useful components, दो कंपोनेंट्स होते हैं। तो जो नॉन यूज़फुल कंपोनेंट्स होते हैं उनको सेपरेट किया जाता है अलग, और फिर उनको स्प्रेड किया जाता है over the landfill and then covered with a layer of soil. पूरी लैंड पे उसको स्प्रेड कर देते हैं और फिर सॉइल की लेयर से कवर कर देते हैं। तो जब लैंडफिल कम्प्लीटली फुल हो जाती है तो इसको यूजुअली कन्वर्ट किया जाता है इनटू अ पार्क या प्लेग्राउंड में। फिर नेक्स्ट ट्वेंटी ईयर्स तक no building is constructed on it, वहाँ पे कोई बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट नहीं की जाती। To deal with some of the useful components of garbage, compost making areas are developed near the landfills. और क्या किया जाता है, कंपोस्ट मेकिंग एरियाज बनाए जाते हैं लैंडफिल्स के आसपास। तो ये कंपोस्ट क्या होता है, कंपोस्टिंग क्या होती है, ये अब हम पढ़ेंगे। तो कैसे इसमें हम एक एक्टिविटी करेंगे, एक्टिविटी वन, इसमें आपको Garbage कलेक्ट करना है अपने हाउस से before it is thrown into the dustbin. Dustbin में नहीं डालना है, कलेक्ट करना है उसको। फिर आप टू ग्रुप्स में सेपरेट करेंगे, डिवाइड करेंगे। ग्रुप वन में तो आपके किचन वाले Garbage आ जाएंगे, like fruits, vegetable peels, egg shells, waste food, tea leaves, include newspaper, dry leaves, paper bags, ये सब फर्स्ट ग्रुप में आएंगे। सेकेंड ग्रुप में piece of cloth, polythene bags, broken glasses, aluminium wrappers, nails, old shoes and broken toys, right. अब आपको क्या करना है, डिवाइड कर देना है कंपोनेंट को ग्रुप में, टू सेपरेट हीप्स बनाने हैं और उनको लेबल करना है A B C D. Put one heap from group one, group one से एक हीप लेना है and one heap from group two, इन्हें आप सेपरेट करेंगे प्लास्टिक बैग्स में। उनको फिर उनके माउथ को आपको टाई कर देना है टाइटली। फिर आप क्या करेंगे, फोर हीप्स को सेपरेट करेंगे पिट्स में और कवर कर देंगे सॉइल से। फिर क्या आपको देखना है, आप फोर पॉट्स भी यूज़ कर सकते हो। Remove the soil after four days, four days के बाद सॉइल रिमूव करेंगे और ऑब्जर्व करेंगे Garbage में क्या चेंजेस आया। Black colour and no foul smell indicate, अगर ब्लैक कलर और कोई भी फाउल स्मेल नहीं आ रही है तो वो बताएगा कि जो रॉटिंग है Garbage की वो कंप्लीट हो चुकी है। Put the heaps again in the pits and cover with the soil, ये फिर से करना है आपको, फिर ऑब्जर्व करना है हर टू डेज़ के बाद में, और ये सब ऑब्जर्वेशन आपको नोट डाउन करने हैं कि rot completely and not smell, rot only partially, कितना रॉट हुआ है कितना नहीं हुआ है। अगर ऑलमोस्ट कम्प्लीटली रॉट हो गया है लेकिन स्मेल बैड आ रही है, not change at all, ये सब चीज़ें आप ऑब्जर्व करेंगे। तो इन सबको ऑब्जर्व करने के बाद आप क्या देखोगे, ये सब आपको अपनी, अ, इस टेबल में नोट डाउन करना है। If the garbage was found to rot completely and did not smell, अगर Garbage पूरी तरह से रॉट हो चुका है और कोई स्मेल नहीं आ रही है, उसके बाद आप इसे मिक्स करेंगे सॉइल में, where you sow your favourite plants. अब ये क्या हो गया है, मैन्योर में कन्वर्ट हो गया है। तो यहाँ पे आप अपने प्लांट्स ग्रो कर सकते हो। मैन्योर क्या करेगा, न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड करेगा प्लांट्स को। और आपने ऑब्जर्व किया होगा एक्टिविटी में that some things in the garbage rot, they form manure which is used for the plants. Rotting और कन्वर्जन जो होगा इन मटेरियल का वो कन्वर्ट कर देगा मैन्योर में, इसी को हम कंपोस्टिंग कहते हैं। The rotting and conversion of some material, कुछ मटेरियल का रॉट होना और कन्वर्जन होना मैन्योर में इज़ कॉल्ड कंपोस्टिंग। तो कुछ सिटीज़ में, टाउन्स में म्यूनिसिपैलिटीज़ जो होती है वो सेपरेट डस्टबिन प्रोवाइड करती है इन दोनों तरह के Garbage को कलेक्ट करने के लिए। तो एक कलर का जो डस्टबिन होता है वो ब्लू होता है और दूसरा होता है ग्रीन। तो जो ब्लू कलर का डस्टबिन होता है उसमें मटेरियल्स आ जाएँगे जैसे प्लास्टिक, मैटर्स, ग्लास, और जो ग्रीन कलर का होगा उसमें किचन वाले Garbage आ जाएँगे जो किचन से वेस्ट प्रोड्यूस होता है। ठीक है, तो जो ग्रीन कलर का डस्टबिन होता है उसका सारा मैटर निकाल के उसको मैन्योर में कन्वर्ट किया जाता है, और जो ब्लू कलर का होता है उससे क्या करते हैं हम, उससे हम रिसाइकिल के लिए भेज देते हैं। क्लियर? तो क्या आपने कभी नोटिस किया है कि जो ड्राई लीव्स होती है रोड साइड में उनका हीप होता है और उनको ऐसे ही बर्न भी कर दिया जाता है। फार्मर्स भी क्या करते हैं, हस्क जो होता है, ड्राई लीव्स होती है, जो क्रॉप का प्लांट, पार्ट होता है फील्ड में, हार्वेस्ट करने के बाद उसे बर्न कर दिया जाता है। तो बर्न करना क्यों अच्छा नहीं है? बिकॉज इससे स्मोक प्रोड्यूस होगा और हार्मफुल गैसेस प्रोड्यूस होती है which is not good for our health. So we should try to stop such practices. ये चीज़ें हमें रोकनी चाहिए और इन वेस्ट को कन्वर्ट करना चाहिए यूज़फुल कंपोस्ट में, right. So next topic we will discuss in our next class, vermicomposting. Thank you.